जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका। और आज का जो टॉपिक है वो है सामान्य विज्ञान, जो आपकी परीक्षाओं में पूछा जाता है। तो चलिए हम लोग वन लाइनर सामान्य विज्ञान के प्रश्न उत्तर करेंगे। तो ये जो सामान्य विज्ञान का प्रश्न उत्तर है ये आपका स्पीडी का है, ठीक है। आप इसको पूरा जरूर देखिएगा। और रेलवे सामान्य अध्ययन के लिए मैंने इसको खरीदा है, लेकिन मैं पूरा एनालिसिस के बाद देखता हूँ कि जो भी परीक्षा होता है उसमें सेम टू सेम क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए पूरे वीडियो को जरूर देखिएगा। पहला है जीव तथा जंतु विज्ञान का जनक, ठीक है। जीव तथा जंतु विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा अरस्तु को, ध्यान दीजिएगा। दूसरा है जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किया था आपका लेमार्क, जो फ्रांस के हैं, एवं ट्रे ट्रेविरेनस जो जर्मनी के हैं, इन दोनों ने किया था, लेमार्क और ट्रेविरेनस ने। चलिए, जीव विकास को सर्वप्रथम समझाया किसने समझाया? तो लेमार्क ने समझाया था, याद रखिएगा। चिकित्सा शास्त्र का जनक कौन है? तो हिप्पोक्रेटस है। वनस्पति विज्ञान का जनक किसको कहा जाता है? तो थियोफ्रेस्टस को, थियोफ्रेस्टस को। रसायन विज्ञान का जनक किसको कहा जाता है? तो लेवोजियर को रसायन विज्ञान का जनक कहा जाता है। दूसरा है मानव का विकास इतिहास परंपराओं से संबंधित विषय कहलाता है, क्या कहलाता है? एंथ्रोपोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी याद रखिएगा। गैसों के विसरण के नियम का प्रतिपादक है ग्राहम, याद रखिएगा। ग्रहों के गति के नियम का प्रतिपादन केपलर ने किया था। ई बराबर एम सी स्क्वायर का समीकरण दिया था, किसने दिया था? आइंस्टीन ने, आइंस्टीन ने। जड़त्व के नियम की खोज की किसने? गेलो, गैलीलियो ने, गैलीलियो ने। गुरुत्वाकर्षण के नियम के प्रतिपादक कौन थे? तो न्यूटन थे, याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला है कि प्राकृतिक वर्ण सिद्धांत के प्रतिपादक तो डार्विन थे। और उत्परिवर्तन का सिद्धांत दिया, ठीक है, किसने दिया? तो ह्यूगो डी ब्रिज ने, ह्यूगो डी ब्रिज ने। नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत दिया डार्विन ने, किसने दिया? डार्विन ने। विकास के सिद्धांत के प्रतिपादक चार्ल्स डार्विन थे। अनुवांशिकी के जनक हैं ग्रेगरी जॉन मेंडल, और मेंडल ने अपने प्रयोग के लिए चयन किया था मटर के पौधों का। चलिए, आनुवंशिकता के विज्ञान को क्या कहा जाता है? तो आनुवंशिकी कहा जाता है, याद रखिएगा। और डब्ल्यू वाटसन ने इसको क्या कहा था? आनुवांशिकी। चलिए, आनुवांशिकी उत्परिवर्तन होता है क्रोमोसोम में, कहाँ होता है? क्रोमोसोम में। सर्वप्रथम जीन शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो जोहानसन ने।
जीन का अवस्थित, जीन अवस्थित होता है गुण सूत्रों में। एक जीन एक एंजाइम सिद्धांत को प्रतिपादित किया था बीडल एवं टेटम ने। चलिए, खून का रंग लाल है किसके कारण? तो हीमोग्लोबिन के कारण। हीमोग्लोबिन में पाए जाने वाला तत्व कौन है? तो लोहा है। हीमोग्लोबिन यौगिक है प्रोटीन का, याद रखिएगा। खून थक्का नहीं जमता हीमोफीलिया रोग में। और शरीर के अंदर रक्त को जमने से रोकता है, कौन रोकता है? तो हिपेरिन नामक प्रोटीन। हिपेरिन नामक प्रोटीन का उत्पादन किसके द्वारा होता है? तो यकृत द्वारा होता है। रक्त का अध्ययन कहलाता है हेमेटोलॉजी। रक्त के थक्का बनने में सहायक है प्लेटलेट्स। प्लेटलेट्स की मृत्यु होती है प्लीहा में। रक्त का थक्का जमने में सहायक विटामिन के है। रुधिर का तरल भाग होता है प्लाज्मा। प्लाज्मा में जल का प्रतिशत होता है नब्बे प्रतिशत। रक्त का कितना प्रतिशत भाग प्लाज्मा होता है? पचपन प्रतिशत। पदार्थ की चतुर्थ अवस्था है प्लाज्मा। रक्त में पाई जाने वाली धातु है लोहा। ब्लड बैंक कहलाता है प्लीहा, स्प्लीन। आरबीसी का कब्रगाह है आपका प्लीहा। ब्लड बैंक में रक्त को सुरक्षित रखा जाता है आपका 40 डिग्री फ़ारेनहाइट पर, 40 डिग्री फ़ारेनहाइट पर। रक्त समूह होते हैं A B A B A B A B O, याद रखिएगा। रक्त समूह की खोज की लैंडस्टीनर ने। सर्वदाता रक्त समूह है ओ। सर्वग्राही रक्त समूह है ए बी, याद रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं। आर एच फैक्टर संबंधित है, किससे संबंधित है? तो रक्त से। आर एच फैक्टर के खोज करता है लैंडस्टीनर एवं वीनर। रक्तचाप नियंत्रित होता है एड्रिनल ग्रंथि से। रक्त को शुद्ध करता है वृक्क यानी किडनी। रक्त के शुद्धिकरण की प्रक्रिया है डायलिसिस। मूत्र का निर्माण होता है वृक्क में यानी किडनी में। आगे है वृक्क का भार होता है डेढ़ सौ ग्राम। मानव गुर्दे में बनने वाली पथरी बनी होती है कैल्शियम ऑक्जेलेट की। रक्त का पीएच मान होता है सात दशमलव चार। रक्तदाब मापने वाला यंत्र है स्पिग्नो स्पिग्नोमैनोमीटर।
अब है आपका सर्वप्रथम रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन किसने किया था? तो विलियम हार्वे ने। शरीर से हृदय की ओर रक्त ले जाने वाली रक्तवाहिनी कहलाती है शिरा। हृदय से शरीर की ओर रक्त ले जाने वाली रक्तवाहिनी कहलाती है धमनी। यहाँ पर समझिए, शरीर से हृदय की ओर जो रक्तवाहिनी है, ठीक है, वो शिरा कहलाती है, और जो हृदय से शरीर की ओर रक्त लेके जाती है उसको रक्त, उस रक्तवाहिनी को धमनी कहते हैं। हृदय की धड़कन का नियंत्रक है पेसमेकर। जराविक सेवन है कृत्रिम हृदय। शरीर में ऑक्सीजन का परिवहन तंत्र परिवहन होता है रक्त द्वारा। पित्त होता है पीले हरे रंग का क्षारीय द्रव। पित्त का पीएच मान होता है सात दशमलव सात। पित्त स्रावित होता है यकृत द्वारा। यकृत में भविष्य के लिए भंडारित रहता है विटामिन ए। पित्त जमा होता है पित्ताशय में। हाइड्रोफोबिया रोग होता है कुत्ता के काटने से। हाइड्रोफोबिया रोग होता है विषाणु द्वारा। विषाणु की खोज इवानोवस्की ने की थी। विषाणुओं का अध्ययन है वायरोलॉजी। रानीखेत बीमारी फैलती है वायरस द्वारा। जंतुओं में होने वाली फुट एंड माउथ रोग होता है विषाणु के कारण। कवकों का अध्ययन कहलाता है माइकोलॉजी। शैवालों का अध्ययन कहलाता है फाइकोलॉजी। और शैवालों की कोशिका भित्ति बनी होती है सेल्यूलोज की। जीवाणु की खोज, जीवाणु की खोज की थी ल्यूवेन हॉक ने। ध्वनि का वेग सर्वाधिक होता है ठोस में। ध्वनि की गति धीमी होती है हवा में। ध्वनि की चाल होती है 760 मिलीमीटर मिली मील प्रति घंटा। ताप बढ़ने से ध्वनि की चाल बढ़ती है। वायु है गैसों का मिश्रण। वायु उदाहरण है गैस का गैस में विलयन। हवा में ध्वनि का वेग होता है 332 मीटर प्रति सेकंड। ध्वनि तीव्रता की इकाई है डेसिबल। हवा का वाष्प घनत्व होता है चौदह दशमलव चार। प्रकाश वर्ष मात्रक है दूरी का। एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है नौ दशमलव चार छः गुना दस पर पावर बारह किलोमीटर या फिर नौ दशमलव चार छः गुना दस पर पावर पंद्रह मीटर। चलिए आगे देखते हैं।
दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई क्या है? तो पारसेक। जड़ों के रूपांतरण है मूली और गाजर। तने के रूपांतरण है आलू और प्याज। ठीक है, पिट्यूटरी ग्रंथि पाई जाती है मस्तिष्क में। मास्टर ग्रंथि कहलाता है पिट्यूटरी यानी पीयूष। सब शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है पिट्यूटरी। दो वंशानुगत रोग होता है वर्णांधता एवं हीमोफीलिया। सर्वप्रथम मनुष्यों में वर्णांधता का वर्णन किया हेरनर ने अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में। एक वर्णांध व्यक्ति में पहचान करने की क्षमता नहीं होती हरा एवं लाल रंग की। थायरोक्सिन हार्मोन स्रावित होता है थायराइड ग्रंथि से। आगे है जठर रस में पाया जाता है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। लाइकेन में परस्पर सहजीवी मौजूद होते हैं कवक और शैवाल। प्रोटीन का पाचन होता है छोटी आंत में। मनुष्य में पाचन प्रारंभ होता है मुख से। लार में पाया जाने वाला एंजाइम टायलिन कहलाता है। टिबिया नामक हड्डी पाई जाती है टांग में। मानव शरीर का वह अंग जिसमें हड्डियों की संख्या सर्वाधिक होती है उंगली में। पाचन, भोजन पचाने में सहायक कौन होता है? तो एंजाइम। एंजाइम की रचना होती है अमीनो अम्ल से। पाचन क्रिया में प्रोटीन बदल जाता है अमीनो अम्ल में। आहार नाल में स्टार्च के पाचन में अंतिम उत्पाद है माल्टोज। शरीर में अमीनो अम्ल की संख्या होती है बीस। शरीर में ऊतकों का निर्माण होता है प्रोटीन से। हड्डियों और दांतों के निर्माण के लिए आवश्यक तत्व है कैल्शियम व फास्फोरस। भोपाल गैस कांड उन्नीस सौ चौरासी में रिसाव हुआ था, जो मिथाइल आइसोसाइनाइड का रिसाव इसमें हुआ था। काला हीरा तथा काला सीसा कहते हैं क्रमशः कार्बोनेट और ग्रेफाइट को। जीवन रक्षक हार्मोन कहते हैं एड्रीनल को। पौधे का मुख्य प्रकाश संश्लेषी अंग है पत्ती। पत्तियों का रंग हरा होता है क्लोरोप्लास्ट या हरित लवक के कारण। पत्तियों का रंग पीला होता है कैरोटीन के निर्माण के कारण। पर्णहरित में उपस्थित मुख्य धातु है मैग्नीशियम। वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा संतुलित होती है प्रकाश संश्लेषण द्वारा। पेड़ व पौधे द्वारा खाना तैयार करने की प्रक्रिया है प्रकाश संश्लेषण यानी फोटोसिंथेसिस। प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक है सी ओ टू, जल, क्लोरोफिल और सूर्य का प्रकाश।
प्रकाश संश्लेषण की क्रिया सबसे अधिक होती है लाल रंग के प्रकाश में। प्रकाश संश्लेषण में ऑक्सीजन निकलता है जल से। तो दोस्तों ये थे आपके मुख्य प्रश्न जो बार बार परीक्षा में पूछे जाते हैं। लगभग सौ डेढ़ सौ प्रश्न मैंने आपको बताया। तो अगर आपको आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।